नमस्कार दोस्तों बहुत वागत आपका अमारे शल में इस वीडियो में बात करने वाला हूं यह एक जो बुक है आचार प्रसांट जी के द्वारा प्रकासित की गई आचार प्रसांत प्रसांत अद्वेत फांडेशन के द्वारा भागे बला न होएका और संत कभी दितस के दोह को दोह पर भास से हैं तो इस बुक के बारे में थोड़ी हम लोग चर्चा करने वाले हैं और कैसे और करना है कहां से आप पढ़ सकते हो ऑनलाइन इसकी कैसे भी आप ई-बुक भी कैसे पढ़ सकतो पूरी डीटेल में मैं बताऊंगा वाज दिस वीडियो टेले तो सब सबसे पहले बात करते हैं कि बुक के कॉंटेंट्स के बारे में तो सबसे पहले जो हो थोड़ी संचिप जीवनी दी गई हुई है अचार प्रसांद जी के बारे में और उसके बाद जो है वो क्या है कि जो चुनिंदा दोहे हैं उस पर यहां पर चुनिंदा दोहों पर जो ह बचन आपसे ना आए वह मीठा है घड़ जलाना नहीं घड़ को डॉसन करना है बक्ति माने क्या चमा माने क्या चलना काफी है और भी बहुत सारे जो है वो और और मिंस इसको और भी दो तीन टैपस में किया गया हुआ है जैसे पहला कॉंटेंट है साधोरे फिर दूसरा है माया महा ठगनी फिर है अनहत का मैदान तो ऐसे जो है वो मिंस इससे सजाया गया हुआ है और इसमें जो है वो अब देखो कि एक स्लोक या फिर उसका क्या-क्या म में पता चलती है उसे और भी अच्छे तरीके से जो है वो अचार जी ने समझाया हुआ है तो जैसे यह देखो गया आप यह वाली जो चैप्टर है कि इस चैप्टर में जो है वो तुम्हारी सहमती के बीना ठगे जाना ठगे नहीं जा सकते तुम कभीरा आप ठगाईए औ और न ठगी कोई आप ठगे सुख होता है और ठगे दुख होते हैं तो इस पर जो है वो अजारी जी का क्या इस पे बहाद से है उसके बारे में अचार जी ने कहांघ को फिर माया तो ठगनी भाही ठगत फिर्यक्र तो ऐसे ही जो है जो जो साखी है दोया है उस पर आचारी जीन ने वह इस पर बताया हुआ है और प्रस्नकर्था रहते भी हैं तो उनसे भी जो हो जो बादशीत होती है वो भी इसमें में संड है अब काफी अच्छी बुक है मैंने तो पढ़ी है और आप पढ़ोगे तो आपको भी और भी जो आपके मन में होगा दोहो के प्रती की दोहा का ये मतलब ही हो सकता है वो दिमाग से निकलेगा और कुछ और भी हो सकता है दोहों का मतलब वो भी आपको पता चलेए और काफी अच्छा है और एसा भी है कि आपको एक चुनाथी पुनट जीवन जीने के लिए प्रेडित करती है इस अभी कि यह सभी जो दोहें हैं साखिया हैं वो और ग्रेम करना ये जो है वो आपके ब करना चाहते हो तो आपको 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 करनी होगी अपना अकाउंट बनाना होगा और वहां पर आप जो है वह अरूंड फिफ्टी वन रुपीज के आसपास तक जो हो इबुक मिल जाती है तो इबुक वहां से आप पड़ सकते हो और रही बात अगर हाट पेपर वैक की जैसे यह पेपर वैक है ओके मिंस पेपर बैक मतलब की जो हाट कॉपी आपके हाथ में होती है तो वह जो है वह सॉफ्ट कोपी रहती है तो आप एबुक के तरफ फॉर्मेट में पढ़ सकते हो अचार प्रसांत एप पर ओके और वह काफी जो है वह आपको सस्ति प्राइ और बात करें अगर बुक की तो बुक की जो यहां पर देखोगे तो यहां पर लिखी गई हुई है कि आराउंड 550 के आसपास ओके लेकिन यह आचार जी का ही प्रेम है कि इसे काफी वह सस्ते मुल्य पर आपको पहुचा देते हैं तो यह आराउंड 150 या फिर उससे कम 129 कभ तो मितलब विद डिलेवडी चार्जेस ओके और आप चाहे तो प्लीज और संस्ता को डोनेट करें अगर आपको चाहते हो कि आचारी जी की मिसन जो है वो आगे बढ़े तो आप और भी डोनेट कर सकते हैं या फिर आप जो है वो गीता समागम में भी जूड़े उसका लिं अपने माता पीता दोस्तों भाई बहन या फिर कालीक्स कहीं भी अगर आप चाहते हो कि संत्कवीर्दास के दोहे और जगह भी फैले तो यह बुक को आप जो है वो उनके एड्रेस पर भी डिरेक्ट और कर सकते हो उसके लिए भी आपको वेब्सार्ट पर जाना है अपने अपने अकाउंट में करना है अगर आपने अकाउंट ने बनाया हुआ है तो आपको अपना मुवाइल नमर इमेल अड़े सोटीपी नेम यह सभी डाल के लोगिन कर ले लिए उसके बाद जो है वो बुक पर जाना है आपको एड्टू कार्ट करके अपना एड्रेस आना है या फिर जिसके पास आप भेजना चाते हो वो डालना है डोनेसन अमाउंट डाल लिए एक मिनिम्मूम डोनेसन अमाउंट होती है जैसे कभी 150 होती है या फिर 129 या फिर आप चाहे तो उससे ज्यादा भी ढाल सकते हैं ताकि संस्था को डोनेसन जाए तो उसकेस में जो है तो फिर आपको payment करना होगा और payment करने के बाद जो है वो 24 hours के बाद जो है वो tracking ID generate हो जाती है tracking ID से जो है 24 hours में usually जो है वो क्या होता है कि book dispatch होने के लिए ready हो जाती है तो आपके पास जो है एक tracking ID मिल जाता है website मिल जाएगा माइडर के section में आप जाओगे तो आपको website मिल जाएगा फिर वहां से जो है वो आप order कर सकते हो और वह आपके घर में साथ से 10 दिनों के अंदर आ जाती है और एक बात कि इसमें जो है वो payment payment आपको पहले करना पड़ता है तो cash on delivery का option नहीं है पहले जो है वो payment करना पड़ता है तो निश्यंत रही है आप विश्वास कर सकते हैं और आपको बुक में कोई आने में देरी होती है तो आप संस्था के लोगों का नंबर जो है वो आप website से नहीं मिल जाएगी या फिर जो है वो आप वीडियो जो आचाड़ जी की देखते होंगे यूटूब चैनल पर उस चैनल पर भी जो है वो वीडियो पर फोन नंबर लिखा रहता है तो उन फोन नंबर्स पर भी आप या फिर email address email पर भी जो है आप उन्हें पूछ सकते हैं और जरूर आप पढ़िए अगर आपने पढ़ाया तो और लोगों को तक भी बाढ़िए ताकि जो मिसन है वो और आगे बढ़ सके और और लोगों तक उनकी बात पहुंच पाए और हमारी आंतरिक उन्नती हो धन्यबार